हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर नीलम आपका अपने चैनल स्टडी एंड रिसर्च में स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज हम स्टडी करने जा रहे हैं भारत पर अरब एवं तुर्क आक्रमण से संबंध में और महमूद गजनवी के बारे में इस पे हम स्टडी करेंगे और ये पार्ट वन है। तो आज से हमारा मिडवल हिस्ट्री शुरू हो रहा है, तो चलिए स्टडी को आगे बढ़ाते हैं। तो इस तरह का वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को जरूर प्रेस कर लें ताकि इस तरह का वीडियो जब भी अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आसानी से आपको मिल सके। इसके अलावा फ्रेंड्स, जो वीडियो पे ऐड आते हैं आप लोगों से रिक्वेस्ट है उसको स्किप मत किया करिए। और फ्रेंड्स, एक और बात मैं आपको यहाँ पे शेयर करना चाहती हूँ कि डिस्क्रिप्टिव स्टडी कराने का मेरा मुख्य उद्देश्य यही है कि आपकी जो नेट की तैयारी है या पीजीटी की जो तैयारी है वो कंप्लीट हो सके, क्योंकि ऑब्जेक्टिव पैटर्न में हम उतने क्वेश्चंस, उतने इम्पोर्टेंट पॉइंट कवर नहीं कर पाते हैं। आ, लेकिन अगर डिस्क्रिप्टिव जो मैं आपको पढ़ा रही हूँ इसको आप कवर करते हैं तो आप देखेंगे आपके, आप नेट में आपका परफॉर्मेंस किस तरह का रहता है। तो मैंने इसमें सेलेक्टेड चीज़ें ही ली हैं और बहुत ही तेज़ी से और फास्ट स्टडी मैं करा रही हूँ ताकि जल्दी से ये ख़त्म हो सके और जितने भी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं वो सारे इंक्लूड इसमें हैं, जो कि सभी एग्ज़ाम, जो भी आपका हिस्ट्री से रिलेटेड एग्ज़ाम होते हैं उन सभी में पूछे जाते हैं। तो चलिए अपनी स्टडी की ओर चलते हैं। तो सबसे पहला हमारा टॉपिक है इस्लाम भारत पर अरब आक्रमण। तो चलिए इसे हम देख लेते हैं। इस्लाम धर्म के अनुयायियों में भारत में सर्वप्रथम प्रवेश करने वाले अरबी ही थे। तो क्वेश्चन में पूछा जाता है कि पहले इस्लाम धर्म के अनुयायियों में से किसने आक्रमण किया था, तो अरबी थे जिन्होंने आक्रमण किया था। भारत और अरब के बीच प्राचीन काल से ही व्यापारिक संबंध रहा था। सातवीं सदी से पूर्व तक इनका व्यापार भारत के पश्चिम तटों, समुद्री तटों से होता था। इस्लाम धर्म की स्थापना के उपरांत अरबों ने सातवीं सदी में अचानक एक महत्वपूर्ण शक्ति के रूप में प्रकट होना और फिर भारत ही नहीं विश्व के अन्य देशों पर भी अधिकार कर लेना एक आश्चर्यजनक बात है। यद्यपि वे भारत पर अपना स्थायी प्रभाव नहीं छोड़ सके। अरबों के भारत आक्रमण के विषय में पर्याप्त सूचना नौवीं सदी के बिलादूरी की पुस्तक किताब फतुल अल बलदान में मिलती है। 1216 में लिखी गई एक अन्य पुस्तक चंचनामा, जो फारसी भाषा में लिखी गई, फारसी का अरबी का फारसी अनुवाद है, में भी अरबों के आक्रमण के विषय में पर्याप्त जानकारी उपलब्ध होती है। तुर्की शासन व्यवस्था जनजाति संगठन पर आधारित थी। अरब पहले मुसलमान आक्रमणकारी थे। तो हम यहाँ पे थे, आक्रमण के विषय में पर्याप्त जानकारी उपलब्ध होती है। तुर्की शासन व्यवस्था जनजातीय संगठन पर आधारित थी। अरब पहले मुसलमान आक्रमणकारी थे जिन्होंने भारत पर पहला भारत पर आक्रमण किया। मकराना के मरु प्रदेश के समतलीय मार्ग से ही वे सिंध में प्रवेश करने में सफल हुए। 712 ईस्वी में मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध पर सफल आक्रमण किया। सबसे पहले उसने थट्टा के पास स्थित देवल बंदरगाह को अपने अधीन करना चाहा। रावपुर का युद्ध में अरबों के विरुद्ध भारत, भारतीयों की पराजय का कारण सिंध के शासक दाहिर का नकारा नकारापन था। उसकी अदूरदर्शिता ही सिंध के पतन का कारण बनी। अरबों ने भारतीय जनजीवन को काफ़ी प्रभावित किया और स्वयं भी प्रभावित हुए। अरबों ने चिकित्सा, दर्शन शास्त्र, नक्षत्र विज्ञान, गणित और शासन प्रबंध की शिक्षा भारतीयों से ली। मंसूर के समय में अरब विद्वान अपने साथ दो पुस्तकें भारत से बगदाद ले गए, ब्रह्मगुप्त का ब्रह्म सिद्धांत और खंड खंड खाद्य। ये दो पुस्तकें लेके गया था। भारतीय विद्वानों की सहायता से अफ, अलफजारी ने अरबी में इन पुस्तकों का अनुवाद किया। पंचतंत्र का अनुवाद अरबी भाषा में कलीला वदीमना नामक से हुआ था। तो ये फ्रेंड्स आप वीडियो पॉज करके भी पढ़ सकते हैं, काफ़ी लंबा नाम है, जिसका उल्लेख अल-बरूनी ने किया है। ऐसा विश्वास किया जाता है कि सूफी मंत मत पर बौद्ध धर्म का स्पष्ट प्रभाव था। अरबों ने सिंध में ऊंट पालना तथा खजूर की खेती का प्रचलन किया था। अरबों ने दिरहम नामक सिक्के का सिंध में प्रचलन कराया। अरब आक्रमणकारी मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध वासियों से जजिया नामक कर की पहली बार वसूली की। तो जजिया कर जो पहली बार वसूली हुई थी वो मोहम्मद कासिम के द्वारा की गई थी।
तो अब आ जाते हैं तुर्क, भारत पर तुर्कों का आक्रमण, खलीफाओं की विलासिता तथा दुर्लभताओं ने इस्लाम के नेतृत्व को अरब के हाथों से खो दिया। पहले फार, फारस वासियों यानी ईरानियों ने नेतृत्व अपने हाथ में लिया, उसके बाद तुर्कियों ने नेतृत्व अपने हाथ में लिया। नौ सौ बासठ में अलप्तगीन नामक एक महत्वाकांक्षी व्यक्ति ने गजनी में एक स्वतंत्र तुर्की राज्य की स्थापना की। उसके दामाद सुबुक्तगीन ने उसके वंश का अंत कर 977 ईस्वी में राजगद्दी हथिया लिया। फ्रेंड्स, उम्मीद है ये तो आपने जब बी ए एम ए आप लोग कर रहे होंगे तो ये सब पढ़ा होगा, आपका रिवीजन भी इसके माध्यम से हो जाएगा। तो इस पर अलप्तगीन पर थोड़े बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं या सुबुक्तगीन पर भी कुछ क्वेश्चंस बनते हैं, तो क्रम आप याद करते जाइए कम से कम। 977 ईस्वी में गजनी पर अधिकार कर सुबुक्तगीन स्वतंत्र हो गया और उसका साम्राज्य पूर्व तथा पश्चिम में विस्तृत होने लगा। सुबुक्तगीन ने भारतीय सीमा पर अधिकार किया। उस समय अफगानिस्तान हिंदू शाही राजा जयपाल के अधीन था, तो जयपाल के उस समय अधीन था। सुबुक्तगीन की सेना लमगान तक पहुंची। दोनों में युद्ध हुआ। जयपाल को सुबुक्तगीन से संधि करनी पड़ी। उसने सुबुक्तगीन को 10 लाख दिरहम और 50 हाथी देना स्वीकार किया। संधि के तहत उसे 10 लाख दिरहम और 50 हाथी देने स्वीकार किए। जयपाल द्वारा लाहौर जाकर अपना वादा नहीं पूरा करने पर सुबुक्तगीन ने लमगान में फिर लूटपाट शुरू कर दी। 988 ईस्वी में कालिंजर, कन्नौज, अजमेर आदि के राजाओं के साथ जयपाल ने सुबुक्तगीन का सामना किया, परंतु वह हार गया। 999 ईस्वी में सुबुक्तगीन की मृत्यु हो गई। उस समय उसके साम्राज्य में अफगानिस्तान, खुरासान, बल्ख तथा भारत की पश्चिमोत्तर सीमा के कुछ प्रदेश आ गए थे या थे। अब यहाँ से शुरू होता है मोहम्मद महमूद गजनवी का काल। सुबुक्तगीन के बाद उसका ज्येष्ठ पुत्र महमूद गजनवी उस वंश का प्रसिद्ध शासक हुआ। गृह संघर्ष के बाद नौ सौ अट्ठानवे में गजनी में महमूद का राजारोहण हुआ। बगदाद के खलीफा ने उसे यामीन उद दौला और यामीन उल मिल्लात यानी मुसलमानों का संरक्षक की उपाधि से विभूषित किया। शाहनामा के लेखक फिरदौसी महमूद गजनवी के दरबारी कवि थे। तो ये बहुत क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। शाहनामा इसका लेखक था फिरदौसी और किसके दरबार में था? तो महमूद गजनवी के दरबारी कवि था। तो इस पर काफ़ी क्वेश्चन देखने को मिलता है।
विशाल धनराशि प्राप्त करने के उद्देश्य से उसने भारत पर आक्रमण की योजना बनाई। महमूद का प्रथम भारतीय आक्रमण पश्चिमोत्तर भारत के शाही राजा जयपाल पर 1001 में हुआ। तो ये आक्रमण का क्रम लगाने के लिए आ सकता है, थोड़ा इसे ध्यान रखते जाइए। तो 1001 में हुआ, पेशावर में दोनों के बीच एक घमासान युद्ध हुआ जिसमें जयपाल की पराजय हुई। 1000 से 1026 तक के बीच महमूद गजनवी ने सिंध एवं गंगा नदी के मैदानों में कम से कम 16 बार आक्रमण किया। हेनरी इलियट आक्रमणों की संख्या को 17 मानते हैं। तो हेनरी इलियट के द्वारा माना जाता है, ये भी थोड़ा इंपॉर्टेंट है कि 17 उन्होंने माना है। महमूद ने सर्वप्रथम 1000 में पंजाब के राजा जयपाल पर आक्रमण किया। दोनों के बीच पेशावर के निकट भयंकर युद्ध हुआ। महमूद ने जयपाल एवं उसके पुत्र पौत्र को बंदी बना लिया। 1001 में सीमांत नगरों तथा दुर्गों का आक्रमण तथा 1003 में भेरा पर आक्रमण के पश्चात 1005 में महमूद ने मुल्तान पर आक्रमण किया। यहाँ शिया संप्रदाय कर माथियों का शासक अब अब्दुल फतेह दाऊद शासक था। मुल्तान पर आक्रमण के दौरान महमूद ने हिंदू शाही राजा आनंदपाल से उसके क्षेत्र से अपनी सेना ले जाने की अनुमति मांगी, किंतु आनंदपाल सेना लेकर पेशावर की ओर चल पड़ा। इस युद्ध में आनंदपाल पराजित हुआ और उसने कश्मीर में शरण ली। 1006 में महमूद ने मुल्तान को जीत लिया। महमूद गजनवी शाही राजा आनंदपाल के पुत्र सेवकपाल को अपना भारतीय राज्य सौंपकर गजनी चला गया। कालांतर में सेवकपाल ने अपने को स्वतंत्र घोषित कर दिया। परिणाम स्वरूप महमूद ने आक्रमण कर उसे बंदी बना लिया। 1008 ईस्वी में महमूद ने आनंदपाल पर चढ़ाई की। आनंदपाल ने ग्वालियर, कालिंजर, कन्नौज, अजमेर और उज्जैन के राजाओं से सहायता प्राप्त की तथा मुल्तान के खोखरों की भी एक बड़ी सेना मदद के लिए आ गई। 1009 में वैहिंद के निकट महमूद ने आनंदपाल की संयुक्त सेना को पराजित कर दिया। 1009 ईस्वी में ही महमूद ने अलवर स्थित नारायणपुर पर आक्रमण किया तथा उस पर अधिकार कर लिया। यह एक प्रसिद्ध व्यापारिक केंद्र था।
1010 ईस्वी में महमूद ने तलवाड़ी के युद्ध में हिंदुओं को पराजित किया तथा धन लेकर लौट गया। 1014 में महमूद ने हिंदू शाही राजा त्रिलोचन पाल पर चढ़ाई कर दी। कश्मीर के राजा संग्राम राजा ने अपने सेनापति तुंग को त्रिलोचन पाल की सहायता के लिए भेजा। युद्ध में त्रिलोचन पाल की हार हुई, वह कश्मीर चला गया। महमूद ने पंजाब पर आधिपत्य कायम कर लिया। 1018 में महमूद ने कन्नौज पर आक्रमण आक्रमण करने आया। मथुरा के निकट महावन में यदुवंश के राजा कुलचंद ने भी इसका सामना किया, किंतु हार गया। कन्नौज पर उस समय गुर्जर प्रतिहार वंश का राजा राजपाल शासन कर रहा था। वह महमूद से मुकाबला किए बिना भाग गया। कन्नौज को महमूद ने लूट लिया। वो जहाँ भी विजय प्राप्त करता था वहाँ लूटपाट करता था और ज़्यादा समय तक नहीं रुकता था, वो लूटपाट करके वापस चला जाता था। 1019 ईस्वी में वह पुनः भारत पर आया, भारत आया। उस समय शाही वंश का राजा त्रिलोचन पाल चंदेलों का साथ दे रहा था। उसने महमूद को यमुना नदी के निकट रोकने का प्रयास किया, किंतु हार कर वह भाग गया। इसके पश्चात महमूद बेरी की ओर बढ़ा, जिसे प्रतिहारों ने कन्नौज की लूट के बाद अपनी राजधानी बनाया था। यहाँ त्रिलोचन पाल प्रतिहार वंशीय राजपाल का पुत्र शासक था। त्रिलोचन पाल युद्ध किए बिना भाग गया। महमूद ने बेरी को भी धूल में मिला दिया। 1021 और 22 ईस्वी में महमूद पुनः भारत आया और चंदेलों की शक्ति को पूरी तरह से कुचलने के लिए कालिंजर पर आक्रमण किया, किंतु वह कालिंजर को जीत न सका। विद्याधर ने संधि वार्ता चलाई और महमूद ने विद्याधर को पंद्रह किले इनाम में दिए। 1024 ईस्वी में महमूद सोमनाथ का आक्रमण करने हेतु एक बड़ी सेना लेकर चला। 1025 ईस्वी में वह अहिलवाड़ पहुंचा। वहां का शासक भीमदेव भाग खड़ा हुआ। महमूद ने राजधानी को खूब लूटा। इसके पश्चात वह सोमनाथ के मंदिर के निकट पहुंचा। मंदिर की अपार संपत्ति को लूटकर उसने मूर्ति को तोड़ डाला। तो ये महमूद का सोमनाथ के मंदिर पर आक्रमण हम लोग देख रहे थे, हाँ यहाँ से है। सोमनाथ की लूट के बाद वापस जाते समय सिंध के जाटों ने महमूद को तंग किया था, अतः जाटों को दंड देने के लिए 1027 ईस्वी में महमूद अंतिम बार भारत आया और जाटों को लूटा। यह महमूद का अंतिम अभियान था। 1030 में उसकी मृत्यु हो गई। गणित, दर्शन, ज्योतिषी, भूगोल भूगोल, संस्कृत का उच्च कोटि का विद्वान अलबरूनी, दर्शन शास्त्र का विद्वान फराबी, इतिहासकार उतबी, तारीख सुबुक्तगीन का लेखक वैहाकी, फारस का कवि उ जारी, खुरासानी विद्वान तुसी, महान शिक्षक और विद्वान उनसरी, विद्वान असजदी और फारूखी तथा शाहनामा का रचयिता फिरदौसी महमूद के दरबार में थे। तो ये इसमें बहुत इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट लोग आ, कहेंगे कि इसके दरबार में थे, जिनसे रिलेटेड क्वेश्चन काफ़ी बनते हैं, ये आप देख सकते हैं। आ, इसके क्वेश्चंस हमेशा आते रहते हैं एग्जाम में, तो इसको थोड़ा ध्यान से आप अगर नोट बना नोट्स बना रहे हैं तो इनको ज़रूर राइट्स कर रहे हैं। चलिए आगे चलते हैं। महमूद को गाजी विधर्मियों का कत्ल करने वाला और बुत शिकन यानी मूर्ति भंजक, मूर्तियों को तोड़ने वाला कहा जाता था। महमूद गजनवी के साथ तहकीक हिंद के लेखक अल-बरूनी तथा इतिहासकार उतबी तथा वैहाकी भी भारत आए थे। अभी इसका आक्रमण हम देख लेते हैं, कौन कौन से शॉर्ट में आक्रमण वैसे हमने पढ़ लिए हैं, लेकिन फिर भी एक बार एक टेबल में ये दिया हुआ है, उसको लाइन से आप चाहिए तो नोट कर लीजिए। 999 से 1000 ईस्वी में सीमांत प्रदेशों व नगरों पर आक्रमण किया। फिर 1001 में जयपाल जो कि हिंदू शाही वंश पर पंजाब तथा लाहौर पर महमूद का अधिकार हुआ। इसके बाद 1003 में भेरा पर आक्रमण किया। 1004 से 1006 में मुल्तान पर आक्रमण किया। इसके बाद पांचवा आक्रमण था 1008 में आनंदपाल के शाही वंश पर आक्रमण किया। 1009 में इसका छठा आक्रमण हुआ, तलवाड़ी पर आक्रमण, और सातवां आक्रमण 1010 में कांगड़ा पर आक्रमण किया और 1011 में मुल्तान पर आक्रमण, 1012 में थानेश्वर पर आक्रमण और 1013 में से लेके 1014 तक लाहौर पर इसने कई आक्रमण किए। फिर 1015 में कश्मीर पर आक्रमण और 1015 से 1019 में मथुरा, बुलंदशहर, कन्नौज पर आक्रमण किया। मथुरा में एक वृंदावन शोध संस्थान है, वहाँ पे इससे रिलेटेड काफ़ी बुक्स मिल जाती हैं।
कि किस तरह से आक्रमण हुआ था मथुरा में और क्या भयावह स्थिति बनी थी। आगे है 1019 ईस्वी में कालिंजर पर आक्रमण हुआ और 1020 में पंजाब पर आक्रमण हुआ 1022 में ग्वालियर एवं कालिंजर पर आक्रमण हुआ। तो ये था आक्रमण इसका। इसके बाद यहाँ दिया हुआ है फराब फराब दर्शन शास्त्र का विद्वान था और वह की लेनपूल ने इसे पूर्वी पेप्सी की उपाधि दी वैहाकी को। तो इस सबसे रिलेटेड क्वेश्चन बनते रहते हैं, इसीलिए मैं आपको ये सब दिखा रही हूँ। उजारी फारस का कवि था, तुसी खुरासानी विद्वान, उन आ, उन सुरी महान शिक्षक और विद्वान था, असजिद विद्वान था, फिरदौसी साहित्यकार और इतिहासकार फरुखी विद्वान था। तो इसको हमने पहले भी अभी स्टडी किया है, इसमें के कुछ तो आपको पीछे मिल जाएंगे, पीछे के वीडियो में इसको हम लोग देख चुके हैं। फिर साहित्यिक उपलब्धि के बारे में बात कर लें तो वैहाकी तारीख सुबुक्तगीन अल-बरूनी की किताब उल हिंद, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हमेशा क्वेश्चन बनता है। फिरदौसी शाहनामा, तो इसको जरूर लर्न करें। तो हमारा आज ये टॉपिक यहीं कंप्लीट होता है। आगे हम गौरी के बारे में स्टडी करेंगे। तो इस तरह का वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को जरूर प्रेस कर लें ताकि इस तरह का वीडियो जब भी अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आसानी से आपको मिल सके। और ये रहा डिस्क्रिप्टिव स्टडी जो हम अभी कर रहे हैं, ये आप देख लीजिए, ये सब प्लेलिस्ट है और इनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो मैं आपको डिस्क्रिप्टिव स्टडी का केवल प्लेलिस्ट दिखा देती हूँ। ये हम अभी जो वीडियो पर स्टडी कर रहे हैं वो आप खोलेंगे तो आपको इस तरह के ये सारे वीडियोस आपको मिल जाएंगे। और मैंने प्राचीन इतिहास से स्टार्ट किया था, तो अगर आपको लेट हुआ है, स्टडी आप नहीं कर पाए हैं तो प्लेलिस्ट में जाके स्टडी करें ताकि साथ में स्टडी हो सके और जल्द ही अपना कोर्स कंप्लीट करके आप मिडवल हिस्ट्री पर आ जाएं। तो धीरे धीरे मैं स्टडी करा रही हूँ, इसीलिए बहुत स्पीड में स्टडी नहीं करा रही हूँ। और जब नेट का एग्ज़ाम घोषित होगा तो तब तक हमारी प्रिपरेशन कंप्लीट हो जाएगी। तो मैं, मेरा इस तरह के स्टडी कराने का उद्देश्य यही है कि आप इधर उधर बुक्स के लिए नहीं भटके, ना पीडीएफ के लिए डिमांड करें। आप केवल कहीं भी अपना फ़ोन या लैपटॉप खोल के कहीं भी स्टडी स्टार्ट कर सकते हैं। और, और जहाँ तक है अभी तो बंद चल रहा है कोरोना की वजह से, जनता कर्फ्यू जो लागू है तो उसका लाभ उठाएं और वीडियो के माध्यम से अपनी स्टडी को जारी रख के अपनी स्टडी को स्ट्रॉन्ग करें। तो okay friends, take care and bye bye.